हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS Law Classes में। आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं Bankruptcy Law के most important mcq question part 6। इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट से लेकर के पार्ट फिफ्थ तक अपलोड कर चुके हैं, उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 111। दिवाला याचिका दायर की जाती है। ऑप्शन ए उच्च न्यायालय में, ऑप्शन बी जिला न्यायालय में, ऑप्शन सी लोक अदालत में, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। यदि आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी जिला न्यायालय में, यानी जो दिवालिया याचिका है वो जिला न्यायालय में दायर की जाएगी। क्वेश्चन नंबर 112, अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत दिवाला के अधिनिर्णय को रद्द करने का अधिकार प्राप्त है? ऑप्शन ए धारा 30, ऑप्शन बी धारा 33, ऑप्शन सी धारा 35, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि किस धारा के अंतर्गत दिवाला के अधिनिर्णय को रद्द करने का अधिकार प्राप्त है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा 35, यानी धारा 35 के अंतर्गत दिवाला के अधिनिर्णय को रद्द करने का अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113, अधिनियम की कौन सी धारा में दिवालियापन के कार्य दिए गए हैं? ऑप्शन ए धारा 6 में, ऑप्शन बी धारा 7 में, ऑप्शन सी धारा 8 में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। यानी कि जो दिवालियापन के कार्य दिए गए हैं वो किस धारा के अंतर्गत हैं? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए धारा 6 में, यानी धारा 6 में दिवालियापन के कार्य दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 114, क्या कोई रिसीवर दिवालिया की संपत्ति के किसी भाग को बंधक या गिरवी रख सकता है? ऑप्शन ए नहीं, ऑप्शन बी हाँ, ऑप्शन सी हाँ केवल दिवालिया के ऋणों के भुगतान हेतु धन जुटाने के लिए, ऑप्शन डी कह नहीं सकते। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि कोई रिसीवर है, रिसीवर दिवालिया की संपत्ति के किसी भाग को बंधक रख सकता है या गिरवी रख सकता है? तो ऑप्शन हमने आपको बता दिए, बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी हाँ, केवल दिवालिया के ऋणों के भुगतान हेतु धन जुटाने के लिए बंधक या गिरवी रख सकता है। किसकी संपत्ति को? दिवालिया की संपत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115, अधिनियम की कौन सी धारा रिसीवर के कर्तव्यों से संबंधित है? ऑप्शन ए धारा 58, ऑप्शन बी धारा 59, ऑप्शन सी धारा 60, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा। कौन सी धारा रिसीवर के कर्तव्यों से संबंधित है?
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा उनसठ, यानी धारा उनसठ जो है वो रिसीवर के कर्तव्यों से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 116, अधिनियम की कौन सी धारा निष्पादन के दौरान लेनदार के अधिकारों पर प्रतिबंध से संबंधित है? ऑप्शन ए धारा 50, ऑप्शन बी धारा इक्यावन, ऑप्शन सी धारा बावन, ऑप्शन डी धारा तिरपन। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि अधिनियम की कौन सी धारा निष्पादन के दौरान लेनदार के अधिकारों पर प्रतिबंध से संबंधित है, यानी जो उसके लेनदार के अधिकार दिए गए हैं उस पर प्रतिबंध लगाती है, वो किस धारा, कौन सी धारा है ऐसा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा इक्यावन। Next question, question number 117, अधिनियम की धारा तिरपन के अनुसार न्यायालय द्वारा संपत्ति का एक हस्तांतरण रद्द किया जा सकता है यदि वह अधिनिर्णय के आदेश के कितने वर्ष की अवधि के अंदर किया गया हो? ऑप्शन ए एक वर्ष, ऑप्शन बी दो वर्ष, ऑप्शन सी तीन वर्ष, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि जो धारा तिरपन के अनुसार न्यायालय द्वारा संपत्ति का एक हस्तांतरण रद्द किया जा सकता है यदि वह अधिनिर्णय के आदेश के कितने वर्ष की अवधि के अंदर किया गया हो। इसका सही उत्तर बताना है, कितने वर्ष की अवधि बतानी है हमें बताइए। एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष या इनमें से कोई नहीं, कोई एक सही है। बताइए कौन सा ऑप्शन सही है। इसका सही उत्तर होगा दो वर्ष। ठीक है, यानी जब धारा तिरपन के अनुसार न्यायालय द्वारा संपत्ति का हस्तांतरण रद्द किया जा सकता है यदि वह अधिनिर्णय आदेश के दो वर्ष की अवधि के अंदर किया गया हो। Next question, question number 118, अधिनियम की कौन सी धारा दिवाला याचिका के सत्यापन से संबंधित है? ऑप्शन ए धारा 11, ऑप्शन बी धारा 12, ऑप्शन सी धारा 13, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? दिवाला याचिका के सत्यापन संबंधित है कौन सी धारा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा 13। Next question, question number 119, अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय अंतरिम रिसीवर की नियुक्ति करता है? ऑप्शन ए धारा 19, ऑप्शन बी धारा 20, ऑप्शन सी धारा 20 ए, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय अंतरिम रिसीवर की नियुक्ति करता है? तो अंतरिम रिसीवर की नियुक्ति करता है किस धारा के अंतर्गत? कौन सा ऑप्शन सही है? धारा 19 या धारा 20 या धारा 20 ए या इनमें से कोई नहीं? बताइए जल्दी।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा 20। क्वेश्चन नंबर 120, अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार को रिहा कर सकता है? ऑप्शन ए धारा 23, ऑप्शन बी धारा 23 ए, ऑप्शन सी धारा 24, ऑप्शन डी धारा 24 ए। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि धारा कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार को रिहा कर सकता है? तो देनदार को रिहा कर सकता है भाई, कौन कर सकता है? न्यायालय। तो किस धारा के अंतर्गत? धारा 23, धारा 23 ए, धारा 24 या धारा 24 ए। बताइए कौन सा सही है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए धारा 23। क्वेश्चन नंबर 121, निम्नलिखित में से कौन सी संपत्ति ऋणदाताओं के बीच विभाज्य है? ऑप्शन ए वह संपत्ति जो शोध क्षमता के आरंभ में दिवालिये की थी। ऑप्शन बी वे संपत्तियां जो अभिनिर्णय के आदेश की तारीख के बाद और उन्मुक्ति से पूर्व उसके द्वारा अर्जित की जाती हैं या उस पर आती हैं। ऑप्शन सी दिवालिये के कब्जे में आदेश या व्ययन के सभी माल। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो बताइए कौन सा ऑप्शन सही है? कौन सी संपत्ति ऋणदाताओं के बीच विभाज्य है? ऑप्शन हमने आपको बता दिए। तो कौन सी संपत्ति विभाज्य है ऋणदाताओं की, तो वो अगर आपको लग रहा है कौन सा ऑप्शन सही है तो बताते जाइए। ऑप्शन ए सही है, ऑप्शन बी सही है, ऑप्शन सी सही है या फिर उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 122, निम्नलिखित में से कौन सी संपत्ति कुर्की से मुक्त है? ऑप्शन ए व्यक्तिगत उपार्जन द्वारा संपत्ति, ऑप्शन बी उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति, ऑप्शन सी वेतन तथा अन्य स्रोतों से आय, ऑप्शन डी कारोबार के औजार आदि। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यानी कुछ संपत्ति वो हैं जो कुर्की से मुक्त हैं। तो कौन सी संपत्ति ऐसी है जो कुर्की से मुक्त है? ऑप्शन हमने आपको बता दिए, जो सही है आप हमें बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी कारोबार के औजार आदि, यानी जो कारोबार के औजार आदि हैं वो संपत्ति कुर्की से मुक्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123, एक सुरक्षित ऋणदाता प्रतिभूति की वसूली किस धारा के अंतर्गत कर सकता है? ऑप्शन ए धारा सैंतालीस एक, ऑप्शन बी धारा अड़तालीस, ऑप्शन सी धारा उनचास, ऑप्शन डी धारा पचास। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक सुरक्षित ऋणदाता प्रतिभूति की वसूली किस धारा के अंतर्गत कर सकता है?
तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, धारा सैंतालीस एक के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 124, अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत देनदार की गिरफ्तारी की जाती है? ठीक है, किसके बारे में बात हो रही है? देनदार की गिरफ्तारी के बारे में। तो किस धारा के अंतर्गत देनदार की गिरफ्तारी की जाती है? ऑप्शन हम आपको बता रहे हैं। ऑप्शन ए धारा 31 के अंतर्गत, ऑप्शन बी धारा 32 के अंतर्गत, ऑप्शन सी धारा इकतीस ए के अंतर्गत, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? देन किस धारा के अंदर देनदार की गिरफ्तारी की जा सकती है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा 32 के अंतर्गत देनदार की गिरफ्तारी की जाती है। Next question, question number 125, अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार के पूर्ण निर्वहन से इनकार कर सकता है? ऑप्शन ए धारा 40, ऑप्शन बी धारा 41, ऑप्शन सी धारा इकतालीस ए, ऑप्शन डी धारा 42। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? हम्म, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे? क्वेश्चन कह रहा है कि अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार के पूर्ण निर्वहन से इनकार कर सकता है? ऑप्शन आपको दे दिए गए, धारा 40, धारा 41, धारा इकतालीस ए या धारा धारा 42। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन ए हमारा सही होगा धारा 40, या ऑप्शन बी सही होगा धारा 41, या ऑप्शन सी सही होगा धारा इकतालीस ए, या ऑप्शन डी सही होगा धारा 42। <coughs> सॉरी, बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा 41। क्वेश्चन नंबर 126, अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार की संपत्ति की जांच कर सकता है और किसी व्यक्ति देनदार की संपत्ति के बारे में जानकारी देने के लिए बाध्य कर सकता है? ऑप्शन ए धारा उनसठ, ऑप्शन बी धारा उनसठ ए, ऑप्शन सी धारा 60, ऑप्शन डी धारा इकसठ। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि किस धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार की संपत्ति की जांच कर सकता है और किसी व्यक्ति की देनदार की संपत्ति के बारे में जानकारी देने के लिए बाध्य कर सकता है, तो कौन सी धारा के अंतर्गत? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा उनसठ ए के अंतर्गत। Next question, question number 127, अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार को क्षतिपूर्ति दिला सकता है? ऑप्शन ए धारा 24, ऑप्शन बी धारा 25, ऑप्शन सी धारा 26, ऑप्शन डी धारा 28। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा?
यानी कि जो दिवालिया अधिनियम है वो किस धारा के अंतर्गत न्यायालय देनदार को क्षतिपूर्ति दिला सकता है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा 26, यानी धारा 26 के अंतर्गत न्यायालय देनदार को क्षतिपूर्ति दिला सकता है। क्वेश्चन नंबर 128, अधिनियम की कौन सी धारा लाभांश की गणना से संबंधित है? ऑप्शन ए धारा 60, ऑप्शन बी धारा 61, ऑप्शन सी धारा 62, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? लाभांश की गणना से संबंधित कौन सी धारा है? धारा 60 है या धारा 61 है या धारा 62 है या फिर उनमें से कोई नहीं है? तो लाभांश की गणना से संबंधित धारा 62 संबंधित है, यानी जो ऑप्शन सी है वो हमारा सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 129, अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत रिसीवर अंतिम लाभांश घोषित करता है? ऑप्शन ए धारा 62, ऑप्शन बी धारा 63, ऑप्शन सी धारा 64, ऑप्शन डी धारा 65। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? यानी कौन सी धारा के अंतर्गत रिसीवर अंतिम लाभांश घोषित करता है? बताइए। ऑप्शन हमने आपको बता दिए हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा 64, यानी धारा 64 के अंतर्गत रिसीवर अंतिम लाभांश घोषित करता है। क्वेश्चन नंबर 130, अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत ऋणों की प्राथमिकता के लिए विशेष प्रावधान है? ऑप्शन ए धारा 60, ऑप्शन बी धारा 61, ऑप्शन डी सी धारा 61 ए, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत ऋणों की प्राथमिकता के लिए विशेष प्रावधान है, किस धारा के अंतर्गत है बताइए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा 61 के अंतर्गत, यानी धारा 61 के अंतर्गत ऋणों की प्राथमिकता के लिए विशेष प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, कपटपूर्ण वरीयता का सिद्धांत निम्नलिखित धाराओं में से किससे, किस धारा में वर्णित है? ऑप्शन ए धारा 51, ऑप्शन बी धारा 52, ऑप्शन सी धारा 53, ऑप्शन डी धारा 54। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा? किस सिद्धांत के बारे में पूछ रहा है आपसे? वो पूछ रहा है कपटपूर्ण वरीयता का सिद्धांत निम्नलिखित धाराओं में से किस धारा में वर्णित है? ऑप्शन हमने आपको बता दिए, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? धारा 51, धारा 52, धारा 53 या धारा 54? बताइए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा 54, यानी धारा 54 के अंतर्गत कपटपूर्ण वरीयता का सिद्धांत वर्णित है।
ठीक है, तो इस तरीके से हमने Bankruptcy Law के टोटल 131 क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया है। आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आ रही होगी। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें, जिससे वो भी इसका लाभ उठा सकें। और हमने जितने पार्ट इसके पहले अपलोड कर चुके हैं और भी सब्जेक्ट के आपके जितने पार्ट हम अपलोड कर चुके हैं उनका आप बार-बार रिवीजन करें, जिससे आपकी अच्छे से तैयारी हो सके और आपके एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ सकें। यही हमारा उद्देश्य है। Okay, thank you so much.